आप देख रहे हैं SCN News India हर खबर पर नज़र पुलिस अधिक्षक दमो हिमन सिंग चोहान अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक शिवकुमार सिंग के निर्देशन में जिले भर में फरार आरोपियों एवं महिला अपराधू को रोकने आउपरेशन मुस्कान चलाया जारा है इसी क्रम में हर टा पुलिस S.D.O.P. प्रिया सिंधी के मार्ग दर्शन एवं हर टा पुलिस नगर निरिक्षक डिपक खत्री के नैतरित्व में हर टा पुलिस टीम ने नाबालिक किशोरी के साथ दुराचार करने वाले आरोपी को लुध्याना से रिफ्तार करने में बड़ी सफलता प्राप्त की जानकारी के अनुसार बीते दिनों पूर्वे नगर हटा मुख्याले के समीपस्त ग्राम वन्ती की एक 16 वर्शी की शोरी ने पुलिस थाना हटा में रिपोर्ट दर्श कराई थी कि वह नित्य क्रिया करने गई थी वहां आरोपी मनीश पिता चरण अहिरवार उम्र 19 वर्श निवासी ग्राम सकोर निवाई ने उसके साथ दुरचार किया है जहां पुलिस ने आरोपी के विरुद अपरात क्रमांक 12-21 के तहट धारा 376 पासको एक्ट एवं अन्य धाराओं का मामला दर्ज कर विवेचना प्रारम की थी एवं घटना को अंजाम देकर फ्रार हुए आरोपी की सरगर्मी से तलाश शुरू कर दी थी पुलिस ने रिक्षक दीपक खत्री ने बताया कि मामले को गंभीरता से लिया जा कर ऑपरेशन मुस्कान के तहट टीम गठित कर आरोपी को गिरुफतार करने के प्रयास किये गए ठाने पर संतो सहिर्वार अपनी बेटी और पत्नी के साथ में रिबूट करने आये थे कि नावनिग मीटी के साथ में एक लड़के उनके घर के सामने ऐस दीप्चन भार का घर है उनके रिस्टिदार है उसके दौरा इस नावाले बच्ची के साथ में यह जब यह शाम पो पाच बजी के लगवर जो है ना अपने इमित्य कर्म के लिए गई थी तो उस लड़के के दौरा इसके साथ धुराचार किया गया इस तरह की एक रूपोर्ट लेकर थाने पर हाई थी और इनकी रूपोर्ट पर थाने पर अपरात कर्मांक एक्टीस बारा बटे एक्टीस प्रकड़ तीन शेक्तर पास को एक् तम साइवर टीम की मदद से लोकेशन निकाली तो दिली में इसकी लोकेशन का पपता चला वहां पहँचे तो य ait लिधाना में पता चली जो वहां से जोटीम गई सिर्इमार पुलीश दिख्षक मौदे के निर्देशन में एक टीम जो गई थी यह साई इंद्रा सिंग आरक्षक सेलेंद्र आरक्षक भगत यह लोग जो गए हुए थे ऑपरेशन मुस्कार के तहत वहां आरोपी को पकड़ा और इसको पूश्ताच और के लिए अभी रक्ष गिरफ्तार किया गया और श्रीमार पुलीश दिख्षक मौदे कि मार दर्शनों दिशाने देश में तौरित कारवाई करते हुए उपरेशन मुस्कान में एक नाविलिक बच्ची के साथ जो घटना घटेत हुई उसमतर इसको गिरफ्तार किया गया रविकांद बिदोल्या जिला बिरो दो मौ